नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभियंत, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Farming india में। दोस्तों, हमारे किसान भाइयों को लूटने में इन बड़ी बड़ी बीज कंपनियों का बहुत ही अहम रोल होता है। यह हमारे किसान भाइयों को अधिक उपज देने वाला तथा हाइब्रिड बोलकर नकली बीज बहुत ही महंगे दामों में बेच देते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको फल तोड़ने से लेकर बीज बनाने और उसको संरक्षित रखने की पूरी जानकारी प्रैक्टिकली रूप में बताएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हम अपने चैनल पर खेती किसानी एवं पशुपालन की वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हमने खीरा के दो फल लिए हुए हैं जो हमारे घर पर लगे थे और यह बहुत ही अच्छी तरीके से पक गए हैं और इनके बीज बहुत ही मोटे और बड़े-बड़े हैं। हम इनके बीजों को निकाल कर और एक पेपर पर रख देंगे और उसके बाद हम इसे बाल्टी में पानी लेकर और अच्छी तरह से धोएंगे ताकि जो बीज हैं वो अलग-अलग हो जाएं और उनसे जो खीरा लगा हुआ है वह भी उससे अलग हो जाए। फिर हम इन जब यह अच्छी तरह से धुल जाएंगे और बीज अलग-अलग हो जाएंगे तब हम एक छन्नी की सहायता से इनको छान लेंगे, जिससे इसका पानी पानी निकल जाएगा और इसके बीज और जो इसका खीरा लगा हुआ है इसमें वह रह जाएगा। अब इनको हम छलनी में ही हाथ से बिल्कुल धीरे धीरे घिस लेंगे ताकि इनमें जो खीरा के टुकड़े लगे हुए हैं वह छोटे छोटे हो जाएं और छलनी में से निकल जाएं। अब इनको हम फिर से पानी में डाल देंगे और थोड़ा सा और इनको पानी में हम हाथ से अच्छी तरह मिला लेंगे और इन, इनको मिलाने के बाद इनके जो खीरा के टुकड़े हैं वह ऊपर आ गए हैं, उनको हम हाथ से निकाल लेंगे और या फिर किसी छन्नी की सहायता से उन्हें बाहर निकाल लेंगे। अब इनको हम अच्छी तरह से छान लेंगे तो आप देख सकते हैं कि नीचे kheera ke Bij रह गए हैं और ऊपर जो खीरा लगा हुआ था और जो पतले पतले और बेकार बीज थे वो ऊपर आ गए थे, वो छन्नी में निकल गए हैं। अब हम इन बीजों को अच्छी तरह से सुखाने के लिए धूप में डाल देंगे और लगभग एक दिन अच्छे से सूखने के बाद जब यह अच्छे से सूख जाएं तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर बड़े और मोटे अच्छे बीज बन गए हैं। अब इनको हम किसी डिब्बी लेकर उसमें भरेंगे, लेकिन उससे पहले हम देसी गाय के गोबर से बने हुए कंडे की राख लेकर और उस राख को छोटा छोटा करके उसमें यह खीरा के बीज अच्छी तरह से मिला लेंगे। फिर हम एक डिब्बी में इनको भर कर रख देंगे। दोस्तों, अब यह बीज आपके ख़राब नहीं होंगे। आप इनका प्रयोग एक साल बाद, दो साल बाद जब भी आपको करना हो कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत मेहनत से बनाई है, पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।